नमस्कार, मैं साक्षी, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। Sarojini Naidu की पुण्यतिथि आज। BPSC ने प्रधान शिक्षकों के चालीस हजार से अधिक पदों पर निकाली भर्ती। बिहार के लोगों को मिली करोड़ों की सौगात। आर अश्विन की एक और रिकॉर्ड पर टिकी सभी की नजर। गूगल ने प्ले स्टोर से शादी डॉट कॉम सहित कई ऐप को किया रिमूव। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Sarojini Naidu की पुण्यतिथि आज। Sarojini Naidu की आज पुण्यतिथि है। इस मौके पर बिहार सरकार के जनसंपर्क विभाग ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट शेयर कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। आपको बता दें कि Sarojini Naidu को नाइटेंगल ऑफ इंडिया कहा जाता है। उसका कारण उनकी प्रभावी आवाज है। ये एक राजनीतिक कार्यकर्ता थी, साथ ही महिलाओं के अधिकारों की समर्थक थी। सरोजिनी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष है। वहीं देश के आजाद होने के बाद इन्हें उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल के रूप में चयनित किया गया था। मालूम हो कि नायडू ने अपने साहित्यिक जीवन की शुरुआत 12 साल की उम्र से ही कर दी थी। उन्होंने अपने नाटक माहेर मुनीर से बड़ी पहचान हासिल की थी। बिहार के लोगों को मिली करोड़ों की सौगात। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar ने बारह हजार दो सौ अड़सठ करोड़ छियासठ लाख की अलग अलग परियोजनाओं का उद्घाटन किया। इस मौके पर डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा और साथ ही ऊर्जा मंत्री विजेंद्र यादव आदि मुख्यमंत्री के साथ मौजूद रहे। इन परियोजनाओं में ऊर्जा, ग्रामीण स्वास्थ्य, लघु जल संसाधन विभाग की योजनाएं शामिल हैं। राजधानी पटना के संकल्प से इन योजनाओं की शुरुआत की गई है। आपको बता दें कि इन योजनाओं की शुरुआत ऑनलाइन माध्यम से की गई और इसमें आम लोगों को सीधे फायदा पहुंचेगा। ANM बहाली को लेकर High Court ने दिया आदेश। पटना High Court ने ANM बहाली को लेकर आदेश दिया है। बिहार सरकार की नई नियमावली के तहत ANM के पदों पर बहाली के फैसले को रद्द कर दिया गया। कोर्ट ने पुरानी नियमावली के तहत ही बहाली करने का आदेश दिया है। अदालत ने लिखित परीक्षा के आधार पर बहाली के फैसले को रद्द कर दिया है और अंकों के आधार पर बहाली का आदेश दिया है। जस्टिस मोहित कुमार शाह की एकल पीठ ने उनहत्तर पन्नों के आदेश में बिहार तकनीकी सेवा आयोग के 19 सितंबर 2023 के नोटिस को रद्द कर दिया। और इसके साथ ही High Court ने कहा है कि ANM बहाली बिहार स्वास्थ्य कार्यकर्ता ANM कैडर नियमावली 2018 के नियम के तहत की जाएगी। सीएम Nitish kumar के विदेश दौरे में हुआ बदलाव। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar के विदेश दौरे में बदलाव किया गया है। बताया जाता है कि वो 7 मार्च को इंग्लैंड जाएंगे। इस दौरान वो ब्रिटेन के साइंस म्यूजियम को देखेंगे और इसके साथ ही बिहार में निवेश लाने के लिए कई लोगों से मुलाकात करेंगे। मालूम हो कि पटना में देश के सबसे बड़े साइंस सिटी का निर्माण किया जा रहा है और इसके लिए सीएम Nitish kumar इंग्लैंड जाएंगे। इससे पहले ही प्रोग्राम बन रहा था, लेकिन सदन की कार्यवाही को लेकर और आगे आगामी लोकसभा चुनाव भी होने वाला है, इसलिए सीएम के विदेश दौरे के कार्यक्रम में बदलाव हुआ। राज्य में साइंस के सेक्टर में कई बदलाव किए जा रहे हैं। इसके लिए सीएम Nitish kumar विदेश जाएंगे और 4-5 दिनों के कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। BPSC ने प्रधान शिक्षकों के चालीस हजार से अधिक पदों पर निकाली भर्ती।
बिहार लोक सेवा आयोग ने प्रधान शिक्षकों के चालीस हजार दो सौ सैंतालीस पदों पर भर्ती निकाली और इसके साथ ही प्रधानाध्यापक के छह हजार इकसठ पदों पर बहाली निकाली गई है। इस संबंध में आयोग ने विज्ञापन जारी किया है। ग्यारह मार्च से दो अप्रैल तक के समय को अप्लाई करने के रूप में निर्धारित किया गया है। ऐसे में परीक्षा में शामिल होने की इच्छा रखने वाले योग्य परीक्षार्थी इसके लिए BPSC की आधिकारिक वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in पर आवेदन कर सकते हैं। जानकारी के अनुसार प्रधान शिक्षकों को तीस हजार पाँच सौ रुपये सैलरी के रूप में मिलेगी। सक्षमता परीक्षा के दौरान पकड़े गए फर्जी शिक्षक। बिहार में नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन किया गया। इस दौरान कई फर्जी शिक्षक पकड़े गए हैं। लोकल न्यूज 18 के मुताबिक अब तक इकहत्तर शिक्षकों की पहचान की जा चुकी है। सक्षमता परीक्षा में जांच के दौरान एक ही टीईटी, सीटीईटी और एसटीईटी सर्टिफिकेट पर कई जिलों में कार्यरत फर्जी शिक्षक पकड़े गए हैं। बताया जाता है कि शुरुआती मामला नालंदा से सामने आया है। यहाँ इकहत्तर शिक्षकों की पहचान हुई है। इनकी लिस्ट माध्यमिक शिक्षा निदेशालय को भेज दी गई है और इसके साथ ही इनके एडमिट कार्ड को जारी करने पर रोक लगा दी गई। कांग्रेस विधायक नीतू सिंह ने भाजपा में जाने की अटकलों को लेकर दिया बयान। कांग्रेस के विधायक नीतू सिंह ने पाला बदलकर भाजपा में जाने की अटकलों के बीच बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि वो कांग्रेस के विधायक है और कांग्रेस में ही रहेगी। उन्होंने भाजपा में जाने की अटकलों को अफवाह करार दिया। उन्होंने ये भी कहा है कि मीडिया में चल रही खबरें भ्रामक है। उनके बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। उनकी पार्टी से कोई भी नाराजगी नहीं है। आपको बता दें कि नीतू सिंह कांग्रेस की हसुआ से विधायक है। मालूम हो कि कांग्रेस विधायक का एक फोटो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। इसमें वो उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा को मिठाई खिलाती हुई नजर आ रही है और उसके बाद नीतू सिंह के भाजपा में जाने के कयास लगाए जा रहे थे। इन खबरों को कांग्रेस विधायक ने खारिज किया है। मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने वीआरएस के लिए किया आवेदन। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार मुख्य सचिव आमिर सुबहानी वीआरएस ले सकते हैं। इसके लिए उन्होंने आवेदन कर दिया। बताया जा रहा है कि मुख्य सचिव आमिर सुबहानी को एक्सटेंशन नहीं मिला है और वो 30 अप्रैल को रिटायर होने वाले हैं। चल रही मीडिया खबरों के अनुसार आईएएस ब्रजेश मल्होत्रा बिहार के अगले मुख्य सचिव हो सकते हैं। वहीं आईएएस चैतन्य प्रसाद को विकास आयुक्त बनाने की तैयारी की जा रही है। आमिर सुबहानी के बारे में कहा जा रहा है कि वो रेगुलेटरी कमीशन के चेयरमैन बन सकते हैं। हालांकि इस बात की अभी आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं हुई है। सीएम Nitish kumar ने वशिष्ठ नारायण सिंह को लेकर की ये घोषणा। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar ने वशिष्ठ नारायण सिंह को लेकर ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि उन्हें बड़ी जिम्मेदारी देने वाले हैं। इसका ऐलान कुछ ही दिनों में किया जाएगा। ये सरकारी काम करने वाले हैं। दरअसल बिहार के मुख्यमंत्री वशिष्ठ नारायण सिंह के पुस्तक लोकार्पण के कार्यक्रम में पहुंचे थे। इस कार्यक्रम में वशिष्ठ नारायण सिंह को लेकर मुख्यमंत्री ने कहा है कि उन्हें बड़ी जिम्मेदारी देने वाले हैं। इस दौरान सीएम ने यह भी कहा है कि वो लगातार वशिष्ठ नारायण सिंह से मुलाकात करने उनके आवास पर जाते हैं। साथ ही उन्हें आश्वस्त करते हैं कि हम आपके साथ हैं।
Lalu Yadav ने महागठबंधन की रैली में आने के लिए समर्थकों को किया आमंत्रित। राजद सुप्रीमो Lalu Yadav ने अपने खास अंदाज में समर्थकों से महागठबंधन की रैली में आने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि भाइयों और बहनों, तीन मार्च 2024 को गांधी मैदान में जन विश्वास रैली का आयोजन हो रहा है और सभी गरीब, गुरबा, मजदूर, किसान, नौजवान लोग भारी संख्या में एकत्रित होकर केंद्र की भाजपा सरकार को उखाड़ फेंके। मालूम हो कि तीन मार्च को महागठबंधन की रैली में सभी घटक दल जुटने की तैयारी कर रहे हैं। इसमें लोगों की ठहरने की व्यवस्था भी की गई है। यहाँ शिविर का निर्माण किया गया है। इसमें राज्य भर से आने वाले लोगों के लिए ठहरने की व्यवस्था की गई है। Pappu Yadav इस सीट पर लड़ेंगे लोकसभा चुनाव। Pappu Yadav पूर्णिया सीट पर लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। बताया जाता है कि जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो Pappu Yadav ने इसे लेकर कांग्रेस से बातचीत कर ली है। उन्होंने ये भी कहा है कि मधेपुरा और सुपौल में जीत की गारंटी है। कोई भी पार्टी Pappu Yadav की अनदेखी नहीं कर सकती है, क्योंकि उनके साथ काफी अधिक संख्या में कार्यकर्ता है। जाप सुप्रीमो ने कहा है कि उन्होंने कोसी सीमांचल के लोगों के हल के लिए बैठक बुलाई। उनका लक्ष्य देश और संविधान को बचाने के साथ साथ लोगों के अधिकार के लिए लड़ाई लड़ना है। Pappu Yadav ने कहा है कि पूर्णिया के रंगभूमि मैदान में कोसी सीमांचल के अधिकार की लड़ाई के लिए 9 मार्च को 5 लाख से अधिक कार्यकर्ता जुटेंगे। भाजपा ने तेजस्वी यादव का वीडियो किया वायरल, आरजेडी ने दी प्रतिक्रिया। बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस वीडियो को बिहार भाजपा ने अपने सोशल मीडिया हैंडल से सबसे पहले शेयर किया था। वायरल वीडियो में तेजस्वी यादव बस में बैठे नजर आ रहे हैं और उनके पीछे भीड़ जमा है। इस दौरान ये आवाज आ रही है कि दो चार लोगों को गिरने दो। इस वीडियो को लेकर भाजपा नेता जीवेश मिश्रा ने तेजस्वी यादव पर हमला बोला। उन्होंने कहा है कि पूर्व डिप्टी सीएम कार्यकर्ता को कुचलने की भावना रखते हैं। बीजेपी के इन आरोपों पर आरजेडी के प्रवक्ता ललित यादव ने कहा है कि भाजपा वालों का यही काम है। जनविश्वास यात्रा में लोगों का जन सैलाब उमड़ पड़ा, उसके बावजूद भी कोई अप्रिय घटना नहीं हुई, कंट्रोल तरीके से शो हुआ है। Lalu Yadav ने कांग्रेस को दी ये सलाह। राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव ने कांग्रेस को नसीहत दी है। साथ ही इंडिया गठबंधन के सीट शेयरिंग की जल्द मांग की है। लोकसभा चुनाव से पहले गठबंधन के सीट शेयरिंग नहीं होने पर Lalu Yadav ने नाराजगी जताई। उन्होंने कहा है कि अब समय नहीं बचा है, सीटों का बंटवारा करके चुनाव की तैयारी में जुट जाना चाहिए। वहीं राहुल गांधी को भारत जोड़ो यात्रा को लेकर Lalu Yadav ने सलाह दी है। उन्होंने कहा है कि घूमना फिरना बंद करके लोगों को इकट्ठा करने का काम शुरू कर देना चाहिए। इधर Nitish kumar के गठबंधन छोड़ने को लेकर लालू प्रसाद यादव ने कहा कि वो चले गए लेकिन जनता नहीं गई है, जनता अब भी विपक्षी गठबंधन के साथ है।
आर अश्विन की एक और रिकॉर्ड पर टिकी सभी की नजर। आर अश्विन ने रांची टेस्ट मैच में इतिहास रच दिया। उन्होंने दूसरी पारी में पांच विकेट लेने के साथ ही अनिल कुंबले की बराबरी कर ली। भारत के द्वारा सबसे अधिक विकेट लेने के नाम पर अनिल कुंबले सर्वाधिक रूप से नंबर एक पर बने हुए हैं। अश्विन और कुंबले दोनों ने ही टेस्ट मैच में 35 बार एक पारी में पांच विकेट लिए हैं। वहीं धर्मशाला टेस्ट मैच में आर अश्विन के पास सुनहरा अवसर है। इसमें वो अपने करियर का सौवां टेस्ट मैच खेलने जा रहे हैं। और गूगल ने प्ले स्टोर से शादी डॉट कॉम सहित कई ऐप को किया रिमूव। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार गूगल ने प्ले स्टोर से शादी डॉट कॉम सहित नौकरी डॉट कॉम और 99 एसर ऐप को रिमूव कर दिया है। इसमें 10 ऐप्स शामिल है। जानकारी के अनुसार बीते साल इन ऐप्स के डेवलपर को चेतावनी दी गई थी। इन ऐप्स की बिलिंग पॉलिसी फेल हो गई थी और उसके बाद गूगल ने इन ऐप्स को हटा दिया है। बताया जाता है कि ये मामला सर्विस फीस पेमेंट नहीं देने का है, इसी वजह से इन ऐप्स को रिमूव किया गया है। जानकारी के अनुसार कई ऐप डेवलपर चाहते थे कि इन ऐप्स पर चार्ज नहीं लगाया जाए और उसके बाद उन्होंने पेमेंट नहीं किया था। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सदुल्ला पालवी, गुवनर शर्मा, राजकिशोर महतो, रजनीत मिश्रा, पवन सिंह, गौरी कुमारी, अखिलेश यादव, वेद प्रकाश सिंह, मोहम्मद शकीर हुसैन, बाबूलाल मरांडी, रजनीत भारती, वैजनाथ ठाकुर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बिहार में नरेंद्र मोदी के आने से एनडीए को क्या फायदा मिलेगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।